आप सबी को भी गुरु पुर्णिमा की बहुत बहुत शुपकामनाए परमेश्वर आपको तरक्की दे उनत्ती दे दनेवार गुरु जी चलि आज का हम लोग शैशन शुरू करते हैं पंडित ग्यानेंदर उपाध्या जी गुरु जी प्रणाम आपको गुरु पुर्णिमा की भेशारी शुपकामनाए आपका एक लब एक बार पर आपके सामने प्रस्तित है दोहाई गुरु जी नात सकल तुम्हारी मैं सेवक समेत सतनारी करों प्रपा लरकन पर भूल गुरु जी आपको सामने देखें मेरा प्रश्न गुरु जी यह है आपने है ना मंत्र एस्ट्रोजी में एक बाद किसी ग्रह से लाव मिलेगा की नहीं यह देखने के लिए उस ग्यारवा भाव देखना चाह सफलता के लिए दसवा देखना चाहिए फिर आपने कहा था सुख चाहिए तो चोधा भाव देखना चाहिए मेरा प्रश्न से इतना सा है लाद सफलता और सुख इसमें गुरु जी मतलब इसको कैसे हम अलग-अलग देख रहें मतलब इसमें आपका आपका हमारे जोतिस सास्त की कुप्सूर्टी है कि वो सामने वाले के व्यक्तित्व के अनुसार उसे अपने द्रिष्टी कोण के अनुसार चीजों को देखने का और समझने का पूरी सवतंतरता है जहां तक प्रशन है उस सूत्र का तो वो सूत्र ये है अक्सर जब भी हम कोई मंत्र जीवन में प्राप्त करते हैं या अपनी मनमर्ची से उसका जब पारंब कर देते हैं तो विद्यारती के मन में एक शंका जायर होती ही होती है क्योरे सिटी भी आप कह सकते हूं किस मंत्र जब करने से मुझे क्या लाग तो सबसे पहले तो ये देखना चाहिए कि वो मंत्र जब है क्या क्या वो गुरू के द्वारा दिया गया परदत्त मंत्र है या अपनी ही मर्जी से चुना हुआ कोई मंत्र है वो सूत्र उन चीजों पर लागू हुगा जो अपनी मर्जी से चुने हुए मंत्र है ना की गुरू मंत्र है गुरू मंत्र जो हुता है एक प्रकार से मुक्ती मंत्र हुता है मुक्ती का तात्प्रे ही ये है कि अब हमें इस आवागमन से मुक्त होना है और जब तक हमारा जीवन है हमें अपने जीवन को स्रेष्ट तरीके से जीना है गुरु मंत्र ना धन देने की बाद्यता रखता है ना आपको सफलता देने की बात करता है ना सुख देने की बात करता है वो इन सब चीजों के लिए है ही नहीं गुरु मंत्र आपकी चेतना शक्ति का विकास करता है आपकी आत्मा का विकास करता है आपको करम का ज्यान का विकास करता है इस संसार में रहे करके सेवा भाव करते हुए अपने करम को स्रिष्ट कैसे बनाए इस बात का ख्याल गुरु मंत्र रखता है साथ में ज्ञान प्राप्त होगा तभी तो हम कुछ जीवन में अपना पाएंगे क्या अच्छा है क्या बुरा है क्या स्रेष्ट है क्या सर्व स्रेष्ट है इसका अंतर कर पाएंगे यह सारे कारे जो है गुरु मंतर करता है पर जब बात आती है हमें स्वार्थ पूर्थी हेतु, कि हमें रहना तो इस दुनिया में ही है और दुबारा भी इसी दुनिया में आना है, पर जो अभी का कश्ट है उसको मिटाना, तो कुरोडो मंत्र हमारे सास्त्र में दी हो रिगवेद जो हमारे चार वेदों में से एक वेद है एक परकार से समझो मंत्रों से भरा हुआ है हमारे कई सास्त्र ऐसे हैं जिनका हर शलोक अपने आप में मंत्र है चाहे वो रामयन हो चाहे वो गीता हो चाहे वो दुर्गा सबसती हो उसका हर शलोक अपने आप में मंत्र है पर जब बात आती है स्वार्थ पूर्थी की अपने हित्त की तब ये सुत्र काम करता है कि जो हम मंत्र जाप कर रहे हैं वो मंत्र जाप हमें क्या रिजल्ट दे सकता है अगर हम उस मंत्र से यानि कि मंत्र की राशी जब मैं मंत्र की बात करूं तो मंत्र विज्ञान में मंत्र की राशी है वहां से आपकी जनम पत्रिका में देखना है कि वो राशी कौन से हाउस में है और उस से चार घर आगे हमें गिनना है स्पोज करो कि व्यक्ति मेश लगन का है और मेश लगन में कि ही जो मंत्र है उसका जो राशी है वो मान लो कर्क है कर्क राशी का मंत्र है अब वो हमें सुख देगा या नहीं देगा वो कुंडली का उस राशी से चोथा भाव हमें बताएगा अब जब चतुर्त भाव से हम चोथे तक आएंगे तो सब्तम आ जाता है यानि की सब्तम भाव डिसाइड कर रहा है यहां पर कि यह मंत्र से सुख प्राप्थ होगा के नहीं होगा पर उसे पहले डेफिनेशन को समझना होगा यह सुख की चीज का नाम है अगर वो व्यक्ति सोचता है कि हर तरह का धन धानने हर तरह की सुक्सुईदा हर तरह का लगजरी यह सब चीजे मुझे चाहिए मुझे प्राप्त हो जाए और जीवन में कभी कष्ट ना आए तो वो मति ब्रह्मक का शिकार है क्योंकि हमें जीवन को समझना पड़ेगा जब हम इस संसार में आए हैं तो हम अपने पीछे करम और संसकार दो चीजे ले करके आए उन करम और संसकारों से मुक्ति सहज नहीं होती और जो भी जीवन का कष्ट है वो हमारे ही द्वारा किये गए करम है जो भी उसका सुख है इस जनम का वो पूर जनम में किये गए उसके पुन्ने है इतना सा ही सिद्धान अगर वो समझ जाए तो उसे सुख और दुख को समझ में आएगा पूर जनम के दुख जो की प्रारब्द में लिखे हुए उनको कोई नहीं टाल सकाए अगर वो उस उपदेश्य के लिए गुरु मंत्र या अन्य मंत्र या कोई भी मंत्र करता है तो उसको अपने उपदेश्य को बदल देना चाहिए क्योंकि वो इस उपदेश्यों की पूर्ती ही नहीं करता जीवन है तो कश्ट है दुख है प्रेशानी है रोग है शत्रू है इस सब आए इनको रोका सकते तो कभी भी इस ब्रह्म जाल में ना रहे मैं दुनिया का कोई भी उपाय करके चाहे वो लाल किताब हो चाहे वो काली किताब हो चाहे वो पीली किताब हो या कोई और किताब आ जाए या वैदिक जोतिश हो कोई भी किसी के माद्यम से उसे आने से नहीं रोख सकते उसको भुक्तान करना ही पड़ेगा पर उस भुक्तान को करते समय उसकी मनोदशा कैसी रहे इसमें मंत्र सहयक होता है आपको रोग आएगा दशाओं ने डिसाइड कर लिया रोग आएगा अब मंत्र जब क्या लाब देगा क्या जाप करते ही रोग गायब हो जाएगा मती ब्रह्म है मती ब्रह्म है ऐसा नहीं हो उस रोग से लड़ने की शमता विक्सित होने लगेगी उसका द्रिष्टी कूण बदलने लगेगा यह मंत्र का उप्देश्य है आज गुरु पूर्णिमा का आउसर है अर्थार्थ सत्त्य का आउसर है शिश्य इस दिन अपने आपको समर्पित कर देता है किस चीज के लिए शिश्य बनने के लिए शिश्य बनने के लिए अपने आपको समर्पित कर देता है और यह सहस्विकार करता है कि मैं मन वचन और करम से गुरु को स्विकार करता है और उस स्विकारे भाव में बहुत बड़ा रहस्य चिपाऊ उसको अगर हम समझ ले तो गुरु पुर्णिमा को भी समझ जाएंगे गुरु पुर्णिमा के महत्तों को भी समझ जाएंगे हम जब चाहे हिंदुस्तान में किसी को भी गुरु बोल देते हैं गुरु जी गुरु के कई शाब्दिक मेनिंग हो सकते हैं कई शाब्दिक मेनिंग हो सकते हैं वो शाब्दिक मेनिंग की भी समझ रखनी चीए गुरू का एक अर्थ है बड़ा विशाल हम से जो जादा ग्यानी है हम से जो जादा अनुभवी है और जो हमें अपने अनुभव को दे रहा है वो भी गुरू है फिर आते हैं दिक्षा गुरू दिक्षा गुरू यानी टोटल समर्पन टोटल सरंडर गुरू का वाक्य ही गुरू मंत्र है गुरू मंत्र का जाप तो केवल शिष्षे को रेडी करने की एक कला है कि इसके अंदर चेतना का विकास आरंब हो ये मंत्र अंदर जाकर के स्पंदन पैदा कर दे और जिससे वो इस सोचने पर मजबूर हो जाए कि मेरे जीवन का उपदेश्य क्या है मेरे जीवन का उपदेश्य क्या है अगर उसे जीवन का उपदेश्य समझ में आ जाता है तो गुरू की प्राप्ती प्राप्ती बन जाता है अन्य था कंठी धारन करने से माला धारन करने से तिलक धारन करने से छापा धारन करने से गुरू का नाम धारन करने से कुछ भी नहीं होता अपितू हम एक कि दुबारा कर्मा में फज्जाद गुरु दिक्षा गुरु मंत्र फिर से कहूंगा कोई धन प्राप्ति का मंत्र नहीं है द्रिष्टी कोण का चक्कर है अगर द्रिष्टी कोण अच्छा है तो यह अपार धन प्राप्ति का मंत्र है अपार का मतलब जिसकी का कोई पार ही नहीं हो जिसकी कोई सीमा ही ना हो इतना धन अब जो लोग धन को ग्यान समझते हैं और ग्यान को धन समझते हैं वो इस चीज को समझ पाते हैं कि धन क्या है जीवन का असली धन क्या है अगर वो इस समझ जाएं तो निश्चित रूप से गुरु मंत्र अपार धन देने वाला और अगर वो इस सोचे हमारे बैंक में पैसा आ जाएगा हमारा रुजगार पर चल जाएगा हमारे दंदे बढ़ जाएंगे तो निश्चित रूप से वो मती ब्रह्म का शिकार है राहू से गर्सित है और नए राहू के चक्कर में पढ़ने वाला क्योंकि जब हम कहते हैं हमने आपको गुरु स्विकार किया तो मैं कहता हूँ यह बात बूलो But बेहोशी की हालत में लेए हम बेहोशी की हालत में बहुत सारे ऐसे काम कर रहे होते हैं जह हमें पता ही रिग्रेट्स कभी लाइफ में ही नहीं होगा यमेशा ध्यान दगए जब तुम बेहोशी की हालत में कोई भी स्टैप उठाओगे तो वो मलाल ही देगा मेरे पास इतने वर्सों से जोते सिखने वाले विध्यारती आ रहे हैं जब कोर्स चलता है तो उनकी आस्था देखने को बनती है गजब की आस्था देखने को बनती है पर आस्था के बाद क्या वो आस्था टिकी रहेगी 90% से ज़ादा विध्यारतियों की आस्था डगमगा जाए बस उसी को मैं अपनी क्लास में कहता हूँ केवल 10% लोग मेरी क्लास में जोत्सी बन पाते हैं आप कहेंगे जो 90% का क्या होता वो जोत्सी नहीं बन पाते मैं कहूंगा हाँ वो भी बन पाते हैं 90 के 90% बन जाते पर वो वो जोत्सी बनते हैं जो जोत्सी का काम तो करते हैं पर उन्हें ये नहीं पता होता जोत्सी है क्या केवल 10% होते हैं जो जोच्सी बनते हैं और जो जोच्सी बनता है ये ध्यान रखेगा उसके जीवन में परिवर्टन आता है उसका खुद का जीवन बदल जाता है दृष्टिकोण बदल जाता है अगर जीवन में रूप आंतरन नहीं हुआ जीवन में दृष्टिकोण नहीं बदला निश्चित रूप से वो जोतिशी बना ही नहीं है कुछ नहीं रखा टेकनीक्स में कुछ भी नहीं रखा टेकनीक्स के अंदर आप के पी सी को जैमनी सी को लाल किताब सी को काली किताब सी को पीली किताब सी को बैदिक सी को जो मर्जी सी को निम्रलोजी सी को वास्तू सी को पामिष्टी सी को जो मर्जी डिग्रियां लगाए त हम वो ही काम करने जा रहे हैं कि अपने घर में कूड़ा पड़ा हुआ है और महले की फिकर मंद है सुबह से लेके शाम तक हाईराम क्या करें महले में कूड़ा बहुत है इसको कैसे साफ करे और फिर कसम खाते हैं महले के सामने इस महले का कूड़ा मैं अपने गली में रहने नहीं और निश्चित रूप से आप लग भी जाते कोई नहीं साथ देता तो आप खुछ जड़ू लेके शुरू कर देते पर कभी ध्यान आपका अपने घर की तरफ नहीं जाता इस संसार में वो ही मिलेगा जो आप सोचोगे इस संसार में वो ही मिलेगा जो आप करोगे इस संसार में वो ही विवार मिलेगा जो आपको दूसरे के पड़ती आप में जो विवार किया है यह संसार गोल गोल है. यह संसार गोल गोल है. मैं अकसर मजाक में एक बात कहता हूँ. अच्छी पतनी दुनिया के हर कोने में मिल जाता है. तो आप कहेंगे फिर समस्या क्या है बस समस्या यह है कि दुनिया गोल है और इस दुनिया में कोई कोना नहीं है अब बात को समझें मैं आये तो बात तो फिर वहीं जीरो पे आ गए हम यह बात भी हो गई कि दुनिया गोल है जब दुनिया गोल है तो हमारे करम भी गोल है घुम घुम के हमारे पास ही आएंगे जिन माहिलाओं ने अपनी सास की सेवा नहीं करी सास बनने पर वो कैसे उमीद करेंगी कि अच्छी बहुप्राप्त हो जाए करम तो किया ही नहीं ना फिर कैसे उमीद मैं उन लोगों को बड़ा बेहोशी वाला आदमी कहता हूं जो अपने करम पर ध्यान नहीं देते जो अपने घर में सफाई नहीं करते जो अपने घर में जाडू नहीं लगाते जो मुहले की गंदगी को बाहर निकलने चले जाते हैं यही बेहोश लोग है जिनने अपने घर की गंदगी नहीं दिखाई देती बाहर सब कुछ गंदा नजरा यानि कि हम अपने करम को ही नहीं पैचान पाते हैं हमने किया है तो भूगतने के लिए भी तैयार रहू क्यों बाबाओं के पास मौल्मियों के पास पंडितों के पास पुरोहितों के पास स्तिर्थों में चक्कर लगा रहे हो क्यों फिर मोर्तियों के चक्कर लगा रहे हो कुछ नहीं होने वाला कुछ में नहीं होने वाला कोई सूत्र जीवन में काम ही नहीं करता काम तो देंगे हमारे करो और गुरु शिश्य का ये जो दीवस है ये हमारे एक परकार का वचन है कि हम अपने कर्मों को सुधारने की आज से हम तैयारी करें हम तैयार है आपके मार्ग दर्शन में कि जैसा आप मार्ग दिखा रहे हो उस मार्ग पे चलने का भर्सक प्रियास करें अब ये तो कह दिया जब गुरु दिख्षा होती है तो एक पूजन होता है देव पूजन संसकार होता है जनेव संसकार गुरु मंत्र देता है प्रिकोशन्स देता है लेते समय चार बार सुचे, पूछ लो कि गुरुजी कहीं फसा तो नहीं दोगे। गुरुजी ने का मास नहीं खाना, तो जीमन भर नहीं खाना। मास छोड़ने को तयार हो, तो उस गुरु को गुरु बना। पूछ लो कि गुरुजी क्या शर्ट हो गुरु ने कहा होश में रहना ठीक है कहते हैं मैं तो हमेशा ही होश में रहता हूं बेहोश तो मैं आज तक हुआ ही नहीं हैं गुरु का होश और बेहोशी की definitions बिल्कुल different हैं तो उसको समझ लेना जरूरी है गुरू से पूछ लेना जरूरी है कि गुरू जी गुरू बनने के लिए क्या करो मेरे पाप बहुत आज रिक्वेस्ट आई कि हम आपको गुरू बनाना चाहते हैं हम आपसे गुरू दिक्षा लेना चाहते हैं कैसे ले उसकी परक्रियाओं में घुशने की आवशक्ता नहीं है स्विकार करोगे तो अभी गुरु हो जाओंगा नहीं स्विकार करोगे तो तीन साल बाद भी नहीं रहूँगा यह आशिश्य के उपर है कि वो क्या स्विकार करता है गुरु जी गलत मिल गए, तो भी तुम्हारा ही कसूर है, तुमने चुना ही ऐसे को, गुरु जी का क्या कसूर है, बोले गुरु जी कभी-कभी कर सकते हैं, बोला हाँ हाँ यह तो चलता है या, इसमें क्या हो गया, चलता है तो फिर चलता है, पर तो गुरु जी भी ऐसे ही म तो यह हमें सोचना है कि हम कर क्या रहे हैं और फिर कर लिया है तो पस्तावा काई का कुछ बाबा जी लोग जेल में बन दें उनके शिश्य आते हैं अब क्या करें जी हम तो फस गए तुम कहां फसे हो फसे गुरु जी तुम थोड़ी फसे personalum मन से फस गए उन्हें ने जब गुरु स्विकार की था कि न आज उन्होंने गुरु स्विकार कः कि क्युक्की जब उन्होंने कहा तो उन्होंने पूरे जगत में बैंडबाजा बजा मिद不錯 dhole बजा दिया गले में कंटी पहन हैं हमारे गुरु जी वो है आप काई की शर्फ जब गुरु दिक्षा ली थी जब भी तुम ही थे कि आज काई का त्याद किस चीज का त्याद कि फिर एक नए करम में फज़्जा मत करो त्याद गुरु का अपना करम है वो अपना देखेंगे आप उस पर फोकस करो जो उन्होंने टीचिंग्स बताई हैं उस समय अगर आपको उनकी टीचिंग्स अच्छी लगती थी तो आज क्यों नहीं लग रही इसका मतलब या तो तुम धिमाग का कुछ ज़्यादा उप्योग कर रह या उस समय मूर्ख थे दो में से घटना जरूर घटी है और दोनों ही स्थितियों में शिष्य का ही नुक्सा गुरु का निश्य नहीं है आप अपनी जनम कुंडलीयों में देखते होंगे आसपास देखते होंगे किसी की कुंडली में गुरु चंडाल योग बन रहा है किस किसी का गुरु जो है गलत भाव में बैठा उआ है किसी का गुरु नीच राशी में बैठा उआ है पिटा पड़ा है रिख जी गुरू की सेवा करके आया हुआ यह द्यान नकनी है पर उस गुरू सेवाक से उसको आशिरवाद मिला के नहीं मिला बस यही गुरू की स्थिति दिखाते हैं गुरू अगर हमें इस कुंडली में जनम पत्रिका में खराब आुस्ता का मिला तो निश्चित रूप से आप आश अखिरवाद में कुछ कमियों के साथ तो लोग पूस्ते हैं आप इस जनम में क्या करें फस गया हमतों इंभारा वी नहीं फसना यही चिंतन करना कि अब दुबारा नहीं फसना जो करना है वोश में कर बिः रहुंट मैं नहीं है गुरू बनाया था सबके सामने या एकांत कोई माइने नहीं रखता हि बनाया था तो बनाया था ही पिर समाश से नहीं डरनाक परिवार से नहीं रपना से संसार से कि तो अफिर क्यों छिपते फिरते तो एब भी था है है और बहुत ऐसे स्टूडेंट को भी जानता हूं जो तो कहते हैं गुरु जी बहुत अच्छा पढ़ाते हैं हम भी जो तिशा चारे हैं और अपना सेंटर खोले हुए आपको गुरु भी मानते हैं पर आपकी क्लास में तस्वीर नहीं दिखाएंगे लोग जान जाएंगे अरे ये तो वसित साब से पढ़े हुए हर समय तो किसी को ग्यान नहीं दिया जा सकता और ग्यान तो वैसे ही बड़ा कीम्ति ग्यान सिर्फ शिश्य को ही दिया जा जा जो शिश्य नहीं है उनको ग्यान दिया भी नहीं जा सकता और मैं कहता हूं देना भ क्यों देने से लाब ही क्या होगा उसने उसका दुर्पयोग करना है वो अर्थो पार्जन के लिए धनर्जित करने के लिए गुरु कह रहा है आप यू आर माई गुरु लगाओ मत रखो जादा शिश्यों से लगाओ नहीं रख यह मैं अपने टीचर्स को बूल गुरु बहम में मत आ जाना कि पचास लोग हैं पचास के पचास आपको गुरु जी कह रहे हैं पचास के पचास आपको ग्रेट गुरु जी कह रहे हैं बूल ज वोई पांच साल बाद भी मिलेंगे आप वोई हाज जोड़े हुए gratitude के भाव में कि गुरुजी आप ही थे जिनोंने जीवन बदला हमारा वो नहीं कहेंगे कि हमां कितने सुत्र समझ में आये कितने नहीं समझ में आये वो बात ही नहीं करेंगे कि क्या हुआ और क्या नहीं वो बात ही नहीं करेंगे कि आज हुँ कितना कमाते हैं बस वो एक ही बात कहेंगे गुरुजी में का अफसर है हमारा ओ भाग्य था जो आपको गुरु रूप में स्विकार किया था उसके लिए gratitude देते हैं आपको तो यह मतलब नहीं है कि मैं अंगुठा लगाऊंगा आपक करूंगा तो गुरु दिक्षा होगी कि मैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए कहता हूं वो चक्तर में ना पड़ो पहले सोच लो भूश में आ जाओ चेतना शक्ति को जगाओ फिर बात करता है बात करोगे निश्चित रूप से अगर मुझे गुरु रूप में निश्चि उनकी परबर्तियों को देख करे सैं के लगता रहे गुरू जी क्या कर करें नहीं वाई वो चीजि नहीं है उन्हें मालूम ही नहीं रहे शक्कर में हैं कि मैं तो ब fender बार कहा देता हूं गुरू जरूर बनाना चीज ईयुश है इंवन में उनको लगता रहे गुरू नहीं बनाया तो जोटसी भी नहीं बन पाएंगे, गुरू नहीं बना पाए तो हमें तरक्की भी नहीं मिलेगी, गुरू नहीं बना पाए तो हमें पैसा नहीं मिलेगा, वो इस चक्र में गुरू बना ले, भाई ना मुझे बनाओ ना इस संसार मे पर चाहे देवी देवताओं को गुरू बना ले अनुमान जी को गुरू बना ले भगवान शीव को गुरू बना ले अब जी गुरू मुझसे किसी ने पूछा अकल पर्शन मैसेज पर बहुत असान है शीवशूत्र लो पढ़ो पढ़ लो पहले शीवशूत्र अफस मजजा ना किसी के बैकाई में अब भीड जा रही है कुए में गिरने के लिए बोला आपन तो रही गए कल को अपने को कुवा नहीं मिला तो फिर क्या करेंगे वो चक्कर में मत पढ़े भीड के पीछे मत दो कि भीड कुए में जा रही है तुम भी जा रहे हो किसी ने कह दिया रहे है हम किसी गुरु गुरु के चक्करनी में नहीं पढ़ते हैं हम तो भगवान शीव कोई गुरु मानते हैं बहुत अच्छी बात है भगवान शीव गुरु ही है पर शीव सुत्र तो पढ़ लो मैं आपकी सिक्षाओं को हर्दे से स्विकार करूँ और आपको ये नहीं पता कि सिक्षाओं क्या है बोले नात बैठे मच नागों की माला डाल करके उनका सवरूप ही तुम्हें गुरू नजर आ रहा है उनका सवरूप गुरू नहीं है उनके सिक्षाओं तुम्हारा एक वाक्य में ही सारा खेल बिगार दिया संसार का सारा मज़ा ही संसार का खराब कर देंगे तुम्हारा साथ का मतलब डẹटेच हो जाओ ना अपना कोई अपना है ना कोई पराया न मञई हस उसलोगा सीव सूरसमझय अनुमान जी को गुरु मनoires चरी हुआ जितने गरन्त लिखे हूए उनको संजो हे उनके सिक्षाओं को सम्झय मंतर तक तह बाद में पहुछना वह नहहें वह क्रिया है मंत्र है क्या मंत्र तो जैसे आप अपने कमरे में पोचा लगा करके तैयार कर देते हो यहां से हम कुझा आरंब करेंगे इसलिए थोड़ा अपनी माताओं बेनाओं को हों कह देतेidetगे इसे यहां पर कुझा होगी हमन होगा इस शिषय यह चाहता है गुरु जी के पास आता है और कहता है कि आज मेरे कमरे में पोचा लगाद्म गुरूजी गुरु क्या गुरु जी जहाडू पोचा लगाने वाले ही हैं अब देखो कितनी बड़ी बात है जहाडू पोचा लगाने वाले को हम क्या समझते हैं पर गुरु जहाडू पोचा लगाने वाले हैं अमारे जीवन के बुरे करमों पर से अमारे पास्ट लाइफ के बुरे करमों पर से और गुरु दिक्षा क्या है? उस पोचे से लगा दिया, शिश्य को कहा कि बेटा पोचा लगा दिया है, कमरा साफ कर दिया है, अब तेरी ड्यूटी है, दो, दो ड्यूटी है तेरी, दुबारा इसमें गंदेगी मताने देगा और आज के बाद से पोचा तिरको नित्य कमरे में तुझे ही लगाना है, मैंने तुझे सिखा दिया पोचा कैसे लगाया जाता है, अब आगे से तुझे लगाना है और नित्य लगाना है, अब तेरे उपर इच्छा है कि तु दिन में एक बार पोचा लगाता है, कि दिन में बस करम सिध्धान्त को समझना ही गुरु दिख्षा का उपदेश्य होता है। अगर करम सिध्धान्त नहीं समझा तो कोई लाब नहीं है। पढ़े जाओ मंत्र माला मंत्र माला मंत्र माला सिवाए कोपड़ी खराब करने के, समय खराब करने के, गरस्त जीवन खराब करने के और अपनी जिम्मेवारियों से भागने के अलावा कुछ भी और दूसरा काम कर ही नहीं रहे। इसका मतलब ही क्या है अच्छे करम का? अच्छे करम का मतलब मात्र इतना है कि हमें अपने रोल को समझना है जीवन में। आपकी कुणडली क्या है को यह कर डोबसाने करना कि cha नुचिंद आपको बताती है जिवन में आपका रोल यह यह मिला आप ऐसे कि दर्फटर रहें भगवाण लिख्क के बेज़ा है कि बेटा तिरको संसार में जाने के बाद यह नाटक करना है यह रोल करना है एक जोपसी के पाद जब भी जाओ तो यह समझने जाओ भेरा नटक भी तेरा नाटक क्या है तो यह हीरो तो है पर हीरो इन तुझे ठोड़ के भाग जाए deh अब तेरा नाटक यह है कि तेरी हीरो 1945 चोड़ Все सैंगे तेरा रोल है और दिन रात तु कमाई करेगा उन बच्चों के लिए उस बीवी के लिए तो सब छोड़के भाग जाए तेरा रोल है दूसरे आदमी को रोल दे दिया रहे तेरे को पतनी बहुत अच्छी मिलेगी तेरे को उलाद बहुत अच्छी मिलेगी, अब तेरे को अच्छे का रोल करोगता है. अब आछ्छे को कितने अच्छे से तरीके से करना है? वो आपने दिजाना है. जो इस संसार में नाटक बहुत अच्छे से तरीके से करता है ना निभाता है वह ही अपने कर्मों को साफ कर पाता है अगर तुम्हें जिम्मेवारी मिली है गरस्त जीवन की अनिश्चित रूप से इस नाटक को जितने अच्छे तरीके से निभाओगे तुम्हारा करम ठीक हो जाएगा पत्नी है तो पत्नी का ध्यान रखो पूरा ख्याल रखो तुम्हें ये नाटक मिला है पत्नी कितना भी गुस्सा करे कितना गुर्राय कितना तुमको पीड़ा पहुचाए तुमने नाटक में पाटिस्वेट किया न अब वैसा ही निभाना है दुखी पती होना लिखा है तो दुखी पती का रूल निवाओ कि दुखी पती कैसा होता है पर ये मतलब नहीं कि याद रखोगी तुम्हें कि कौन मिला सबक सिखा दूँगा नानी का दूद्या दिल यह सब नहीं करता है रिवेंज फुल नहीं हो रिवेंज आपको मंगल के द्वारा मिलता है और मंगल पाप ग्रह की स्रीडी में आता है यह ध्यान रखता है यानि कि तुम एक और कर्मा नेगेटिव कर्मा में जाने के लिए तयार हो रहे हो रिवेंज लेने के लिए वो करेगी उसको जो रोल मिला है वो करेगी तुम अपना रोल करो पिता का रोल मिला है तो पिता का रोल बहुत अच्छे से निवाओ केवल बच्चे की फीस भर देना स्कूल में ये पिता का अच्छा रोल नहीं हो सकता आप तो गार्जन बन गए अंग्रेजी में बोलते ने गार्जन बस गार्जन वो ही है कि जो पैसा दे दे वो ही गार्जन जो पैसे के साथ शिक्षा दे आपको एक अच्छा इंसान बनाए समाज को वो दे के जाए जूंहें भी याद रखने। आधाध समाज तुम्य़ाद रखने। बागवान संतान उत्पत्थी को धर्म क्यूं कहा है क्यूंत रूआ करना धार्मिक का ने उत्वा करना एक धार्मिक का ने दुस्रों के लिए कुछ ऐसा कर जाओ कि संसार याद रखे अब आपने एक ऐसा आइटम पैदा कर दिये जो कुद को भी दुखी कर रहा है गर को भी दुखी कर रहा है महले को भी दुखी कर रहा है सहर को भी दुखी कर रहा है तो आप एक अच्छे पिता कैसे हो सकते लोग कहते जी हमारा क्या कसूर है हमने तो बड़ा अच्छा पढ़ाया लिखाया नहीं आपने रोल में कमी छोड़ दी कहीं नहीं आपने पिता का रोल सही तरीके से नहीं निभाया क्योंकि आप पिता जब बने तो आपको उससे पहले पता ही नहीं था पिता होता क्या एक जीव पैदा कर देना मातर पिता या माता हो जाना नहीं है फिर मैं यहां पर बात होश की कहूंगा संतान पैदा करो पर होश में करने क्या जा रहे हैं संतान पैदा करने जा रहे हो होश में आ जाओ समझ लो पिता क्या होता है लड़की समझ ले कि मा क्या होती है अगर यह हमने समझ लिया तो सारा उप्दिश्य पूरा हो जाए पंचम भाव जो होता है हूँ आनन्द का भाव ने पर चोभ्य में तो मा है भगवान ने ने पहले ही दे के भीजा है कि मा का कारे क्या है कि यह प्टोतल भाव अगला भाव उससे मतल भाव उसका भड़ी भाव है तो चतुर्थ का वर्दिभाव पंचम है और पंचम से संतान है मा का करम है प्रेम करना शान्ती प्रदान करना मन का सुख प्रदान करना मा का मा को पहला गुरु बताया है सास दो पर मा ने सिखाया ही नहीं कि मानसिक रूप से ठीक कैसे रहना है मा ने बताया ही नहीं उसे कि खुश रहा कैसे जाता है फिर आएंगे वसित साब के पास दी बच्चा खुश नहीं बाई ये सिखाना तो तुम्हारी दिम्मेवारी थ कि मा खुश कह रही है बच्चा खुश नहीं क्यों खुश होगा बच्चा माने सिखाय नहीं कि खुश रहा कैसे जाता है मा ने जिम्मेवारी नहीं निवाई नाटक नहीं निवाया सही तरीके से फिर से मा बनना पड़े जब तक मा बनते रहोगे जब तक अपना नाटक सही तरीके से नहीं निवाऊगे और वैसे ही संताने आती रहेंगी उल्टी सीधी जो तुम्हें दुख देंगी कस्त देंगी तो तुम्हें अपने रोल को समझकना है अगर मैं एक टीचर हूँ और टीचर भी अगर मैं जोतिश का हूँ तो मुझे ऐसी बात भी बोलनी पड़ेगी जो आपको पिरियनाल है बोलनी ही पड़ेगी यह मेरा कारे है अगर मैं केवल आप लोगों की तारीफी तारीफ करता रहूँगा निश्चित रूप से मैं धन्तो अर्जित कर लूँगा आप लोगों से पर मैं गुरू के रूल में फेल हो जाऊँगा मुझे बताना पड़ेगा कि होश क्या है और भ्योशी क्या है मुझे समझाना पड़ेगा कि मैं जोतिश क्यूं सिखा रहा हूँ उसके पीछे का उपदेश्य क्या है इसलिए चाहे वो वैदिक जोतिश पढ़ने वाले सिस्य हों मेरे या लाल किताब सीखने वाले स्टूडेंटों मैं हरे को कहता हूँ जोतिश जीवन को समझने का विज्ञान है जोतिश मानव का मनविज्ञान है इसको हमें समझना है कि जीवन जीना कैसे है that's the art of living मेरा एक कोर्स है जिसका नाम मेंने रखा था art of predictions वो art of living से परभावित हो कि था में एप्यर्ट ओप्रिक्षों में पर डिक्षं की तो बात ही नहीं है पॉज़ फिल लीविंग लीविंग की बाते ओर रही है कियोंकि अगर मैं समखता हूँ कि मैंने जोतिश के कप आप आद रे दिया आप लोगे को और उसमें जीवन परिवर्तन की कोई बात नहीं है तो मैं फेल हूं इसलिए कई बार मैं सूत्र से हटकर की भी बाते करता हूं जिसका कि कई बार लोग परिशानी हो जाते हैं अरे गुरुजी फोकस नहीं करते हैं यह मेरे पढ़ाने का तरीका है यह तो आप लोगों को सो कुछना है कि मुझे स्विकार करना है कि नहीं करना मुझे आशकता नहीं है कि एक एक कान पकड़ पकड़के मैं सिखाऊंगा और बताऊंगा यह मेरा कारे है ही नहीं मेरा अवदेश्य है जो मैंने सिखा है जो मैंने अपने गुरु से पाया है जो आशिरवाद मैंने गु गुरू से पाई है उसके थोड़े चीटे आप लोगों तक भी पोचा दो कि हमारे गुरू का कारे करना भी मेरा सरप्रतमकार है अगर मैं अपने गुरू की शिक्षाओं को ही नहीं बताऊंगा तो कैसे बात मेरे मंत्र विज्ञान वाले कोर्स में है क्या हमारे गुरू जी और जो बताया वो कुछ किताभी ग्यान दे दिया पर मेरा उप्देश अखर कोड्स के पीछे होता है मेरे गुरू कारे को आगे ले जाका मेरा मानना है सच्ची गुरू सेवाई वह है जो गुरू कारे को आगे बढ़ाए गुरू के उप्देश्य को समझे और जो गुरुप देश्य को समझ जाएगा गुरु कारे को आगे बढ़ाएगा अगले जनम में चाहे वो गुरु उचिका ले ले चाहे गुरु दिगवली ले ले जैसा उसका सामर्थे होगा तो आप तो जाएगा हो गया ना जीवन परिवर्तन बस ये कारे करता है जोतिश और हम फसे पड़े हैं पतानी किन किन चीजों में और कलाइंटों का तो और भी बुरा हाल होता है उनका तो बस पूछो मत वो तो कहते हैं जी बस छै महीने में तीन महीने में बस परिवर्तन कर दो कि कोई जंजट ना आए जीवन में वोई दिक्कत आनी नहीं ची हमें मैं क्या कहूं कि यह सूत्र तो मुझे भी हात नहीं लगा अभी तक मैं खोज तो मैं भी रहा हूँ कि कोई ऐसा मंत्र हात लगे जिससे बुडापा ना आये बीमारी ना आए, पत्नी भी एक दम एक वाक्य के अनुसार कारे करने लग जाए, उत्र भी एक दम भागे भागे फिरें एक आवाज में, और जो मेरे सारे चेले हैं, सब नत्मस तक रहें, अभी तक मंत्र मिला दे, जिस दिन मिलेगा जरूर दूँगा, पर जितने मि ग्यान की गहराई में जाता हूँ, साधना की गहराई में जाता हूँ, निकल के वो ही आ जाता है, कि बाओ जी ऐसा मंत्र है नहीं, जिसकी तलाश आप कर रहे हैं, टाइम खराब मत करो अपना, जितना है उतना ही बाट दूँग, उतना ही लोटा दूग, तो संस सबस्क ignora है अगर सुत्र में दया है था मुझे समझे नहीं हो सकता है सुच्छ में पसंद नहीं आए नहीं बता कैया जो तरीका पसंद आ गया वो बता दिया कोई कितना बी कृटिसाइज करे कितना भी ना करे क्योंकि गुरू को क्रिटिसिजम से भी डरने की आउशक्ता नहीं हूँ अगर गुरू क्रिटिसिजम से डरेगा तो कैसे पार पड़ेगी अगर मैं अपने आपको सच्चा टीचर मानूं या मानने के लिए कहूं आप लोगों से तो मुझे भी अपने अंदर बड़ा भारी परिवर्तन करना चाहिए और करता रहना चाहिए कि मैं अपने स्टूडेंट्स को जो मुझे माने उनके लिए भी और जो मुझे गुरू ना माने उनके लिए भी दोनों के लिए मुझे एक ही बात कहनी हूँ, अलग-अलग सूत्र नहीं समझाए, सब के सामने कह दो जो सूत्र है, तो मैं अपने टीचिंग की रोल को सही धंग से निभा पाऊंगा, आज के गुरु पुर्णे मा के दीवस को मैं सही माइने में मना पाऊंगा, मैं आप लोगों से आऊंग और कह दूँ ये मंत्र ले लो, और जो मेरे से दिक्षा प्राप्त कर लेंगे, वो तो अजर अमर हो जाएंगे, ये सब बक्वास पाते हैं, सच्चा गुरु यही बताता है, अजरता, अमरता, इन चक्रों में मत पड़ो, जीवन में ये जो जीव पाया है, ये जायेगा जो, अच्छा व्यक्तिस की तैयारी करके रखता है, भ्योश आदमी, भ्योशी के हालत में चल देता है, बिदा करते हैं, अच्छा टाटा वाय वाय चलते हैं, दुआओं में याद रखना, अब अच्छे अच्छे पुत्र संदान पैदा की होगी, अच्छे संदान पैदा की होगी, तो दुआओं में बहुत याद करते हैं, और वो भी नकारे और निकम में पैदा करके गए हो, तो लिश्यत रूप से, भाव जी अब गुजर ली, अब इनकी तो तस्वीर भी अटा दो, कपड़े गंगा जी में फैका हो, इनकी तो कोई आदास्ती भी नहीं होने चाहिए, तो वो फिर आपके उपर है, कि आप क्या करके जोतिश भी आपको यही समझाता है, कि तैयारी आपको तैयार रखनी चाहिए, हर साल गुरु पुर्णिमा, गुरु पुर्णिमा भी ही यही कहती है, तैयार हो जाए, गुरू पणिमा तैयारी का दीवस है क्या हम तैयार है अगर आप तैयार हैं मन से तो निश्यत रूप से गुरू केवल मन से कह देने से भी गुरू हो जाता है जबान से कहने दिन में 108 बार भी आप मुझे गुरू कहोगे अपनी जबान से उसकी वेल्यू जीरो और मन से एक बार भी गुरू कह दोगे तो उसकी वेल्यू एक लाग गुना है तो यह तयारी का दीवस से पूर्णिमा का तात्प्री ही यह होता है पूरंता को प्राप्त करने के लिए तयारी करता आज की दिए और गुरुजी के पास आके कहता है गुरुजी तियार करवा देश्य क्या होना जीवन की पूरणता है कि जब जीवन से बिदाले गार हमारे दिमाग में जब पूरी पिक्चर चलेगी ना तो इस पिक्चर में अपूरुनता नहीं समझ भांगे चीवन पूर्ण नजराना चाहिए जब हम से कहें कि परमेश्वर बुला लो कभी-कभी लोगों को है ना सपने में भगवान आ जाते हैं पर यह ध्यान रखा करो कि भगवान ने आपको बुलाया है या आप ने भगवान को बुलाया कंफर्म कर लो कहीं ऐसा नहीं कि आप आपको भगवान ने बुला लिया है तो उस नीन में जरूर पता कर लिया करो देखा मजाग भी करता रहता है चलिए अगला क्वेशन लेते हैं ज्यान इंदर जी के को भी बड़ा धन्यवाद जो उन्होंने मंत्र की बात की चतुर्ट भाव सुख देता है जो भी हम मंत्र जाप करते हैं उससे मन को कितनी शान्ती प्राप्त होती है ये उस राशी से चोटा भाव हमें बताएगा उस मंत्र की सफलता अर्थार्थ सफलता का तात्प्रे यहां पर जिस उब्देश्य के लिए जो मंत्र जाप किया गया था जैसे महा मिर्तुञ्य मंत्र जाप मिर्तियू भाव से छुटकारा दिलाने के लिए जब किया जाब अब इसमें भी कई चक्कर है हमारा समाह समझता है कि बंदा उस्पिटल में पहुच गया अब गुरु मंत्र करा उससे वेटर है जब भी मिर्तियू भाव लगे तो हमें जब करना चाहिए तो महा मर्तुञ्य मंत्र मिर्तियू के भाव से मुक्ति दिलाने का कारे करता है कि जिस मंत्र का भी जाप कर रहे हो जिस उब्देश्य के लिए कर रहे हो वो उब्देश्य पूरा होगा नहीं होगा ये दसम भाव बताएगा दसम का भाव उस मंत्र की राशी से दस्वाव ये उब्देश्य को बताता है महा मर्तुञ्य मंत्र जाप किया भै से मुक्ति के लिए मंत्र जाप करते ही आपको भै मुक्त होने लगा तो समझो दस्वा वाव राशी से बहुत बढ़िया है ऐसे ये का दस जोतिस के सूत्र बड़े सिंपल सिंपल है पर जब हम लगाते हैं तो हम बज़ जाते हैं उसके पीछे भी हमी जिम्मेवार है क्योंकि सिंपल चीजें ही हमें समझ में नहीं आता और मैं सिंपलिसिटी इसलिए रखना चाहत हूं इसलिए आपको PPT में नोट्स में नहीं फसाना चाता क्योंकि दायरा छोटा हो जाता है बहुत छोटा दायरा हो जाता PPT नोट्स से आप फिर मेरे नोट्स को ही स्टड़ी करते रहेंगे उससे बाहर अपना दिमाग ही नहीं लगा पाएं मैंने अक्सर देखा है नोट स्टूटेंट उससे बार ही निकल के आपाता है अरे भाई यह तो मेरी यात्रा थी मेरा अनुभाव तो तुम्हारा अनुभाव क्या वो कौन लेखेगा वो नोट्स तो तुम्हारे अपने अनुभाव के होने चाहिए बनाओ कि नहीं जी नोट्स दे दो अब मैं भी जिद्धी हूं नहीं देता हूं और आप हैरान होंगे बना के रख रख कोई फिर चुपके से मांगता तो दे देता हूं ले बाइक मंद तेरे मन को खुश कर दे मेरा काम करने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है इससे यह भी होता है कई बार फाइदा भी होता है फाइदा यह होता है कि शिश्य अच्छा त्यार होता है स्टूडेंट सीख जाता है घाटा यह होता है कि वो दो बार गुरी जी को कहते हैं क्या कैसे का पस गया नोट्स नहीं देते जो है वह नहीं देता यह नहीं देते वह जाता है क्योंकि वह एक दाइरे में एक बार पीपीटी आपने मेरी पुरानी कुछ लाल किताब के कुछ देखें होंगे या मेरे और यूट्यूब पर पढ़े हैं देखना पीपीटी का इस्तमाल किया है शुरुआत में पीपीटी वह भी स्टूर्ट के कहने पर चूकि मेरी नैचुरल परतिवाह नहीं है मेरा ममला है नहीं फिर भी मैंने का चलो भई सब कह रहे हैं जी पीपीटी पाया जिस तरीके से मैं पढ़ाता हूं पीपीटी वाले भी मेडियो यूट्यूब पर पड़े हुए मैं इतना सही दे पाया मैं इतना देने की सामड़ते रखता था अगर पांच पॉइंट पीपीटी में लिखे हो मैं भी पांच ही बोलूँगा च्छटा तो मुझे भी ठीक है चलिए अब आगला किसी का लेते हैं आज पूरी क्लास आपके नाम से यह बताओ गुरूजी में बात यह कि नहीं गुरू के पर कह रहा हूं मेरे पिता जी ने मुझे मेरे 30 साल की उम्र में समय समय पर अलग अलग पंडितों गुरूवों से मिलाया है और कहीं उन से हैं ना मतलब शायद मुझे से प्रसंद नहीं हैं पर मेरे पास जो यह उनके आशिरवाद हैं मैं उन आशिरवादों और इन आप मैं आप से जो मैं मैंने सीधे आपके मांत्र एस्ट्रोजी आपसे खरी दी मेरे मुझे है ना श्रीविद्या में बड़ी इंटरस्ट है पर मैंने जब उनकी किताब उठा के पड़ी तो उसमें लिखा वाता कि यह ना बिना गुरू के आप इसको सीख नहीं सकते सिखना नहीं चाहिए तो आप मुझे मिल गए मैंनों मंत्र एस्ट्रोजी का कोस ले लिए उसके अंदर श्रीविद्या जी संदल लेदी के सामने मेरे सामने आगे कड़ी हो तो मेरे पास यह आशिरवादों को मैं कैसे अपने जीवन में सदुक्यों कर सकता हूं मैं यह समन कमी ना रहे तो अनपानी बाटना शुरू कर दो थोड़ा थोड़ा आप चाहते हो धन मेरा जिंदगी में कभी भी धन में कमी ना रहे तो थोड़ा थोड़ा धन बाटना शुरू कर दो जिस चीज की वर्धी करना चाहते हो जिस चीज की वर्धी करना चाहते उसको बाटना उसकी ब्रदी हो जाए आशिरवाद प्राप्त किया तो लोगें और देना शुरू कर दो आपने का ऐपने बड़े लोगों का राशिरवाद लिया है वा आश वाशिरवाद बातना शुरू कर दो अच्छे हर्दे से लाई क्या थे भी मिला हमें आगे बाट दिया मेरा मेरा नवाश में गुरू नीच का यह गुरूजी और मैं ज्ञानेंदर मैंने आज यही बता यह आपि की बात में वही को लगा वही कह रहा हूं तो समय समय पर गुरू मिलते रहे अच्छा होता कि यह गुरू मिल जाता और वहीं पर रुख जाते और पकड़के बैठ जाते तो समय समय पर गुरू मिलने की चिंता ही नहीं सताती है गुरू मिले बहुत अच्छी बात है और एक ही में पर टिक जाते हैं तो सिंपल हमारे जो दिक्षा गुरू है वह आज भी दिक्षा गुरू है जब मैं मात्र 17 साल की आयू का था आज जब ही वह हमारे दिक्षा गुरू थे व आज भी हैं लिध्वनास्ति दूसरा कोई नहीं कि दूसरा कोई होई भी नहीं सकता कमजोर गुरू गुरू के पास भुकाता है है तरहे तरहें के गुरूं के पास जाने की बात कुपड़ता है, हमारा मनी नहीं करता है, सभी का सम्मान है, बहुत ज़्यादा सम्मान है, सभी का सम्मान करते हैं, जो भी अच्छी बात बता रहा है, जो अच्छा ग्यान बता रहा है, जो अच्छा करम करने की सिक्षा दे रहा क्योंकि मेरा ये मानना है जब मैं बेहोश था उस हालात में गुरु ने पकड़ा थोड़ा थोड़ा बीच बीच में जब जब बेहोशी आती है वो गोश में लेके आते उसलिए उस सर्वोच्च है अगर आप समझते हो कि ग्यान जो मैं आपको देता हूँ ये उत्तम है तो ये मेरे गुरु का ग्यान है मेरा नहीं जिसे आप उच्य मांते हो तो भी मेरे गुरु का है नहीं मांते हो तो मेरे गुरु का है अपना कुछ है ही निए तो गुरु को इस तरीके से मानो कि पूछो मत जब गुरु अपने शिश्य को दिक्षा देता है तो मनी मन में मंत्र जब करता है तौम प्राण मं प्राण मं प्राण तौम प्राण आज के बाद से जो तुम्हारे प्राण है वो बेरे प्राण हो गए और बेरे प्राण तुम्हारे प्राण हो गए पस यही तो त्यारी है चेतना का मंत्र देता है गुरु मंत्र पहली बार में नहीं मिल देता है चेतना मंत्र में हें वी पिषित्हना मंत्रрип दिया दो कर दो को चेत्पना मंत्र जब ज्यागरत वह तो मंत्र नहीं मैं कि सहल नहीं इस नहीं पी सहता से मिल जाए जो सहलता से मिल प्रियास कर एफर्ट करो हम अपने भाग्य को जगाने का करम तो हमें करना पड़ेगा भोश में तो हमें आना ही पड़ेगा जैसे मर्जी आओ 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 नाओ वह आपकी मर्जी गुरु मंत्र धारण करके जो मर्जी करो वह भी तुम्हारी मर्जी है फिर फज्जा ओगे आना वह गोल गोल गुंके गुरु वक्री हो गए गुरु गलत भाव में बैड़ गए गुरु पाप ग्रहों के साथ बैड़ यह सब उसी चीज़ पर क्रिया के पार्ट है कहीं ना कहीं गड़बड हो और गु की चीज़ बहुत गड़बड़ा हुआ है और कि मुझे बहुत कुछ आता है विवाद वहेस घुरु से गुरु से गुरु की कम्प्लेंड यह सब हैं पहसा देता है एहम कुछ ज्यादा क्या है हमारे गुरु जी तो बचारे सीधे साधे से और देगो फेलाने राम जी के कितने बढ़ियां उनके हमारे गुरु जी कि बचारे के कोई आई नहीं कि क्या ले ना देना गुरु रामदास के पास कबीर के पास अंप देखो जाकर गुरु ओ को समझो हिंदुस्तान गुरु ओका देश है इसलिए से गुरु परदेश कहा गया है और इस जीवन में अगर हम हिंदुस्तान में पैदा हुए है तो ये भी हमारा सो भाग्य अगर हिंदुस्तान की धरापर जनम लेने के बाद भी कोई अपने आपको आप भाग्य शाली समस्ता है तो निश्चित रूप से वह वहोशी की आलत न जो क्योंकि गुरू तो हमें भी इसी धर्ति पे मिलेगा न की इसी देश में मिलेग है और जगाओं पर यह कंसरप्त नहीं है टीचर का कंसर्पट है गुरू का किंसरपट无िए पैसा लो पैसा दो मामला खत्म फिर तो आप हाथ भी मिला सकते हो गुरू जी कि जी तो गुरू जी कि यह मेरा अधिकार है यह मेरा जैसे आप YouTube पर है ना बहुत वीडियो समय समय पर डालते रहते हैं तो क्या यह मेरा दिकार है कि मैं वीडियो को देखकर बिना आपसे गुरु दश्णा लिए उस विद्या को का उपयोग कि कि किसी का मैं किसी के लिए कुछ कर पाऊं क्या वो विद्या मुझे फलेगी मैं मैं सिर्फ यह बात कह रहा हूं कि जो फ्री में सीखने के चक्कर में रहते हैं ग्यान को प्राप्त करना आपका अधिकार है अपने जीवन में अज्ञानता को स्माप्त करना आपका अधिकार है जीवन में दरिद्रता प्राप्त हुई है तो उसको स्माप्त करना तुमारा अधिकार है गरीब पैदा हुए तो गरीबी को खतम करना तुमारा अधिकार है कि तुम्हारा जनम सिद्ध अधिकार है कि तुम इस चीज के लिए नहीं बने हो बेहोश हो तो होश में आना तुम्हारा अधिकार है कि सारे तुम्हारे अधिकार है अब प्रशन उड़ता है कि हम फिरी में ले रहे हैं तो क्या करें ये भी आपका अधिकार है कि आप क्या करना चाहते हैं वैदिक जोतिश और लाल किताब दोनों एक ही बात कहते है फिरी के चक्कर में ले लिया ठीक के या कोई बात नहीं कभी तो समय आएगा धन नहीं है कोई बात नहीं नमन करो नमशकार करो सज्जन व्यक्ति को कहो कि क्या आपने जो टीचिंग दी दी उसके लिए नमन कोटी कोटी नमन हर्दे से नमन करो जरूरी नहीं धन ही हो धन तो बहुत बात में आता है धन आने के बाद आप कहो कि गुरुजी आप प्रेशानी के अंदर हो और हम दे को धन में खेल रहे हैं यह आपका अधिकार नहीं होते हुए दीनता और दरित्रता का परदर्शन करना यह बहुत खराब है यह फसा देता है नहीं है तो सब माफ है है और फिर दीनता और दरित्रता को जीवन में लेकर के आना और गुरु के सामने जूटा रोना रोना कि मैं दीन हूँ मैं दरित्र हूँ बहुत गलत है मैं एक स्टूडेंट की कहानी बताता हूँ जब कोरोना काल के अंदर एक स्टूडेंट ने मुझे अप्रोच किया कि गुरु जी मेरी जॉब नहीं है पर मैं आपके वीडियो देखता हूँ पर जोतिस सीखना चाहता हूँ और आपसे ही जोतिस सीखना चाहता हूँ मेरा को सीखो तो कहा गुरुजी ये जो कोर्स की फीस है ये मेरे पास नहीं है तो देने का कोई बात नहीं भाई समय ऐसा चल रहा है ये विप्रीत इस समय तू भी डरा हुआ और हम भी डरे हुए पर दो डर्पोक आदमी एक दूसरे को सारा तो देई सकते ना तो चल भाई अब हम सारा देते हैं कि क्या होगा कि उस बेचारे को हमने कोर्स करवाये और करोना काल के हमारे पर टैमी टाइम था तो दबके कोर्स चलाए मैक्सिमम कोर्स में वो बच्चा जोइन कर रहे हैं और हमने पर्ष्ट रूप से जो लड़की अपने वरक फ्रॉम होम कर रही थी तो मैंने का मना नहीं कर रहे हैं इस लड़के के लिए स्पेशल चूट है इस लड़के को हमने देना है सवा साल या डेड़ साल वो लड़का हमारे यह कोर्स करता है तो मेरे तो जहन में भी खतम हो गया कि भी यह पैसे देगा एक समय आया उसका फोन आया पोने दो साल के दा है गुरुजी मैंने फीस आपकी देगा मैंने का पहले तो यह बता तेरी जॉब लगी नहीं लगी बोला गुरुजी छह महीने हो गए मुझे जॉब लग गई अब मैं चुकाना चाह रहा हूं और उस लड़के ने इतना अच्छा हिसाब बना रख खापना यह एक रुपे का डिस्काउंट नहीं मैं इतना सर्प्राइज था उस लड़के ने अकाउंट डिटेल लिया और सारा पैसा रिटन किया मैंने उसको जबकी मना करता रहा कि बाई कमी है कमजोरी अभी रहने दे जब मुझे इतना याद नहीं रहा तो तु क्यों इतने चकरों में पढ़ रहा है और कम कम करके दे तो किस्तों में दे दे मैं हरत रहें के झूट दी ड़का नहीं माना पूरी payment दी फिर गुड़गाओं में आया मिरसी मिल लेके तो मैंने का यार यह देखो कमाल की बात सही माइने में तो यह समझ में आया इसको जिसको मैं सोचके बैठाओं यह बचारा कहां से दे उसने मी दिए ऐसे लोग जीवन में राइस करते ही करते हैं चैंब उनके भाग लोग रोना शुरू कर देतें तीनता दिखातें डरह दिलता दिखाते हैं हमें कौह परक नहीं पड़ता है यह शॉंचेरण ह कि पचतरक पड़े जा testimony बाद को है पर उनकी देनता से उनकी बोपतर दर्चन से फरक हमें ही पड़ने तो ग्यान इंदर ये स्टूडेंट को समझना है या ग्यान लेने वाले को समझना है कि मुझे नमन उस व्यक्ति को कैसे कर भाए जेब मैं है तो पहुचा दो नहीं है तो ग्रेटीचूट तो जरूर पहुचा मैं एकसर कहता हूं पंचमबाव से ग्रेटीचूट देखा जाता है जिसमें ग्रेटीचूट की भावना नहीं वो धन की बाती छोड़ दे होश में आ जाएगा इस जीवन में छोड़ दे भूल जाए बेहोशी की आलत नहीं रहेगा जिसे मैं होश कहता हूं यह होशी पंचमबाव और जितनी आप इस दीनता और दरिदरता से जल्दी चले जाएं मुक्त पालें कुटना ही जल्दी आगे बढ़ जाएं सिंपल चलिए आज एक क्वेश्चन ओर लेते हैं फिर मेरे पास लोग आये हुए हमारे भी कुछ हां हरीश ने फॉन हो उठाया था हां बताए हरीश गुट परें गुरुजी आज मंत्र शक्ति और चेटना शक्ति के तुरू जो जो मेरी कंफूजन थी जो वेस्टन फिलॉसिटी तिखाती आ रही है काफी टाइम से कि रही आप कोई भी वर्ट रिपीट करते हो तो ज़रूरी नहीं कि यूज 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 अगर आपकी कॉंशिशनेस अगर बहुत क्लीन हो जाए और बिलीब हो जाए देन देन आइधिंग यूज चेंज वर्ट सो वेरी वेरी थैंक्यूस तो इमार्च आपने बहुत अच्छा एक्समेरेशन दिया मेरी क्लारीटी मिल गए मिन फैक्ट साइंटिपिक रिसेर्च ढूंड रहा था उसकी के बेसिस पर और मिल भी गई वोई चीज़ें थैंक्यू बलजिंदर जी नमश्कार गुरुजी नमश्कार आपसे जो ब्यांत रात हो रहा है वो आपार है गुरुजी तो आपको बहुत-बहुत नमन है तो मेरा एक क्वेस्टन था कि जो शनी और केटू कर जड़ योग बनता है वो सब्तम में जो होगा तो उसका क्या प्रभाब पड़ेगा है कि सिंपल है दोनों ही ग्रह सेपरेटिव नेचर के हैं कि बार बार जीवन में दुख कश्ट धंपत्य जीवन में बड़ी परिक्षाएं होंगी और तो क्या है कि वहराग्य भाव जागरित होगा डेटेच्मेंट आएंगे दो खाएंगे कश्ट आएंगे यह सब समस्या होने के चंस से हैं अब उसके उपर भी डिपेंड करता है कि हम अपने रोल को निबाते कहते हैं सब चीजों के बावजूत जो सही से निबालेगा ठीक है जो नही प्रड़ जायागा सब्तम में अगली बार सब्तम से अगर सही तरीके से निजात पानी है ना तो हमारे यहां पर साथ जन्मों का है इस जनम का नहीं है तो यह की जनम में प्यार कर लो जितना करना है अगर मुक्ती चाहते हो तो अदूरा छोड़ दोगे तो फिर वहीं मिल जायागा तो द्यान से जैसे जैसे शनी का और केटु का दोनों का अपने इनका उपाओ करना पड़ेगा पाओ तो बिल्कुल करना पड़ेगा शनी का भी देखना पड़ेगा और भी देखना पड़ेगा निश्च्चत रूप से करना पड़ेगा इस चलिए आरे नुद्वेजी पडाम गुरुजी आपने स्वारेण की बारे में बताया था पंच अमभाव से बनता है तो उसमें अगर मंगल और राहु बैठा है तो आपने बताया साधी में दिक्कत होती हो तो जैसे साधी होने में भी दिक्कत होती बिलकुल होती है और लेट हो गई है लड़की की फूरी में जैसे तो फिर उसमें राहु का उपाए कराणा पड़े लो सबसे पहले तो यह कि बैद कुरूद ना करे जिसoka उपाए बेट कूरोद और जिद ये भाहती गडबर चीजें होती है ग्रोध और जिद जो है हमारे भाग्य को डेंट मारती है तो वो सब चीजे नहीं करने चाहिए हर्शा पराँ ग्रोजी पराँ पराँ ग्रोजी हर्ण इतना सारा ग्यान देने के लिए बहुत बहुत दन्युआ ग्रोजी कुश्षा चोटा सा प्रशेण जैसे हमारे नाखून होते हैं गोरजी तो नाखून पर कभी-कभी ऐसा देखा है मैंने की दारिया बन जाना गहरी-गहरी, कभी-कभी वो काली-काली सी भी दिखती है, कभी-कभी उस पे white color के spot भी आते हैं, जैसे अगर calcium की कमी मानते हैं तो वो तो सब पे आते हैं, कभी-कभी एक ही नाखुन पर आते हैं बिल्कुल ऐसा नहीं है नाखुनों के अंदर हमारे एक चंद्राकार बने होते हैं, जो बिल्कुल बोटम में होते हैं पामिश्टी में जो नाखुन में चंद्राकार है, जो बोटम के अंदर वो एक अच्छा चिन है पर जिन लकीरों की आप बात कर रहे हो जिन निशानियों की आप बात कर रहे हो यह अच्छी नहीं है यह अच्छे स्वास्थे को प्रतर्शित नहीं करता है खाया पिया ना लगना डाइजेशन से related समस्याएं लीवर से related समस्याएं अर्दैरोग कई तरह की समस्याओं को नाखुनों के द्वारा देखा जा सकता है तो वो कोई भाके से related नहीं है वो health के issues हैं इसका सीधा सीधा मतलब है यो TOP में है नाखुन पर आ रहा है जादा पर आ रहा है ऐक पर आ रहा है तो कम है problem जादा पे आ गया तो चाहदा problem है हमारे नाखुनों के आकार हमारे नाखुनों के परकार हमारे ब्रेंस रिलेटेड होते हैं यानि दिखाते हैं हमारे दिमाग में विचार कैसे कैसे चलते हैं मजाग में कहता हूं खोपड़ी कैसे काम कर रही है हमारी अगर आपके विचार बहुत अच्छे हैं उन्नत है, सोच अच्छी है, तो नाखून हलके से पिंक के शेड लियोए मिलेंगे आपको, जो हीमोगलोबिन को भी परदर्शित करते हैं, आयरवेज के अंदर जीब को देख करके, नाखून को देख करके, हतेली के रंग को देख करके, भी बीमारियों को समझा जाता है, सिम्टम्स के अलावा, तो ऐसे ही पामिश्ट्री में ये भी एक तरीका होता है, बीमारियों को समझ देगा कभी डिटेल पे चर्चा होगी समय लगेगा तो नाखुनों के उपर आप सभी को गुरु पुर्णिमा की विशेश सुप्राम अन्यवाद गुरु जी आपको विशेश सुप्राम पुर्णिमा पे बहुत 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 प्रडाम गुरु जी प्रडाम गुरु जी